प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, हम उड़ान फेज़ टू के अंदर आज कक्षा छः विषय विज्ञान में अध्याय चौदह जल के कार्यपत्रक करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। कार्यपत्रक एक। प्यारे बच्चों, क्या होगा अगर आप, क्या होगा अगर एक सप्ताह तक आपके घर पानी नहीं आएगा? क्या आप निम्नलिखित कार्य कर पाएंगे? पहला है, खाना बना पाएंगे क्या? बिल्कुल नहीं बना पाएंगे। स्नान कर पाएंगे क्या अगर पानी नहीं आए तो? नहीं। कपड़े धो पाएंगे क्या? नहीं। बर्तन साफ कर पाएंगे क्या? नहीं। तो आपने देखा ये सारे काम, खाना बनाना, स्नान करना, कपड़े धोना, बर्तन साफ करना, अगर एक सप्ताह तक पानी नहीं आए तो हम ये नहीं कर सकते। आगे कार्यपत्रक दो, आप एक दिन में कितना पानी प्रयोग करते हैं? यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। जैसे मैंने यहाँ पर रमेश लिख लिया। रमेश पीने के लिए क्या करता है? जैसे दिन में पाँच मग पानी पीता है, ठीक है। नहाने के लिए जैसे एक बाल्टी लिख सकते हैं, शौचालय के लिए एक बाल्टी लिख सकते हैं, अन्य कार्य के लिए वो हम दो बाल्टी लिख सकते हैं। तो बाल्टी आपकी पचास पचास लीटर की मान लो तो डेढ़ सौ, तो कितने लीटर पानी उसका हो गया? मग मान लो एक जो है वो एक लीटर का है, पाँच लीटर हो गया, तो एक सौ पचपन लीटर हम एक दिन में पानी प्रयोग कर रहे हैं। तो ऐसा कोई भी बच्चा है वो अपने तरीके से लिख सकता है। आगे है, क्या आपके घर के आसपास कोई जल स्रोत? यदि हाँ तो निशान लगाइए। आपके घर के आसपास कोई जल स्रोत है निशान लगाइए। जैसे समुंदर नहीं मिलेगा, कुआं हो सकता है, कुआं है, नहर है हमारे। तो आपके घर में पानी कहाँ से आता है? तो नहर से आता है, ठीक है। और नहरें कहाँ से आती है? नदियों से। तो पानी एक किस्म से पहले नदी, नदी से नहर में और नहर से वाटर वर्क्स में आता है और वाटर वर्क्स से घर में आता है, ठीक है। तो अब आप समझ गए होंगे कहाँ से आता है, नदी से आता है। इसके बाद में कार्यपत्रक चार है, जिसमें क्या दिखाया हुआ है? जल चक्र दिखाया हुआ है। जल चक्र में क्या होता है? पानी वाष्पीकरण होकर के ऊपर जाता है। तो यहाँ पर ये तीर का जो निशान लगाया हुआ है, यहाँ पर वाष्पीकरण लिखेंगे, वाष्पीकरण, ठीक है। और ऊपर जाने के बाद ये जो बादल बने हैं ये किसके कारण से बनते हैं? संघनन के कारण से बनते हैं। यानी वाष्प ऊपर जाता है, पानी ठंड, वाष्प ठंडी होकर के पानी की बूंदें बनती है, बादल बनता है। और पौधे जो हैं, ये जो पौधे हैं ये क्या करते हैं? पानी को वाष्प रूप में उड़ाते हैं, इसे वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। क्या कहते हैं? वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। तो यहाँ इन एरो पे आप लिख सकते हो वाष्पोत्सर्जन, और जो पानी यहाँ से उड़ रहा है उसे क्या लिखेंगे? वाष्पीकरण। तो इसके बाद में आगे जो है वो नेक्स्ट चैप्टर है। तो आज हमने अध्याय चौदह किया जल। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।